हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with ISHAN Academy पर। आज हम राजस्थान के भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे, जो आगे आगामी परीक्षा आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड परीक्षा होने वाली है, उसके लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। चलिए देखते हैं अपना आज का पहला क्वेश्चन, राजस्थान का क्षेत्रफल। राजस्थान का क्षेत्रफल कितना है? तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस वर्ग किमी। और क्षेत्रफल में राजस्थान में राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है कहाँ पर? भारत में। और भारत का दस पॉइंट चार प्रतिशत है कौन? राजस्थान। और भारत का क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ वर्ग किमी। और राजस्थान का आकृति कैसी है? विषम चतुर्भुज है। अगला क्वेश्चन, अक्षांश व देशांतर विस्तार। राजस्थान का अक्षांश व देशांतर विस्तार, तो अक्षांश कितना है? तेईस डिग्री तीन मिनट से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश है। और कुल अक्षांश कितने हैं? वन एटी वन, एक सौ इक्यासी। और देशांतरीय विस्तार सिक्सटी नाइन डिग्री से तीस मिनट से अठहत्तर डिग्री सत्रह पूर्वी देशांतर के मध्य राजस्थान है। और कुल देशांतर कितने हैं? तीन सौ साठ है। एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है, जो भारत का, इससे संबंधित भारत का मानक समय पाँच घंटे बीस मिनट आगे है। भारत का मानक समय कितना है? पाँच घंटे साढ़े पाँच घंटे आगे। किससे? एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर है, जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है। राजस्थान की स्थलीय सीमा पाँच हज़ार नौ सौ बीस किमी। राजस्थान की स्थलीय सीमा कुल की लंबाई कितनी है? पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर। उसमें थे, उसमें से अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितनी है? एक हज़ार सत्तर किलोमीटर, जो साथ में ही है। और अंतर्राष्ट्रीय सीमा चार हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर। भूमध्य रेखा जीरो डिग्री, मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण और कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी, राजस्थान के दो जिलों से होकर गुजरती है। और आर्कटिक वृत्त साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर और अंटार्कटिक वृत्त कौन सा है? साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण। अगला, राजस्थान के पड़ोसी राज्य, राजस्थान के पड़ोसी राज्य कितने हैं? पाँच, जो क्रम से उत्तर से दक्षिण की ओर है। सबसे पहले पंजाब, हरियाणा, यूपी, एमपी और गुजरात। सबसे कम सीमा पंजाब की लगती है 89 किलोमीटर और सबसे अधिक मध्य प्रदेश की 1600 किलोमीटर लगती है। कौन किससे लगती है? राजस्थान से लगती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाले जिले जैसलमेर, बाड़मेर, श्रीगंगानगर, बीकानेर। जैसलमेर की सीमा कितनी कितने किलोमीटर है? चार सौ चौंसठ। बाड़मेर की दो सौ अट्ठाईस, श्री गंगानगर की दो सौ दस और बीकानेर की एक सौ अड़सठ किमी है। और अगला कोटा, बूंदी, झालावाड़, बारां दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश में आते हैं। पाली की सीमा लगती है। पाली की सीमा कितने जिलों से लगती है? आठ जिलों से लगती है। इसमें नागौर, अजमेर, उदयपुर, राजसमंद, सिरोही इनसे लगती है। नागौर की सीमा भी कितने जिलों से लगती है? सात जिलों से लगती है। और पाली की सीमा है वो या देशी किसी राज्य या किसी देश से नहीं लगती है। देश या राज्य से नहीं लगती है। और उत्तर से लम, उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी है? आठ सौ छब्बीस किलोमीटर। और पूर्व से पच्चीस पश्चिम की ओर चौड़ाई कितनी है? आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर। आठ सौ छब्बीस और आठ छः नौ किलोमीटर। अगला देखते हैं, भरतपुर संभाग का गठन चार जून 2005 को। और भरतपुर कौन सा संभाग है? सातवां। किस संभाग में कितने जिले हैं? जोधपुर संभाग में कितने जिले हैं? छः। जयपुर में कितने हैं? पाँच। भरतपुर में चार, अजमेर में भी चार, बीकानेर में भी चार, कोटा में भी चार। तो सबसे अधिक कौन से में? जोधपुर में छः, जयपुर में पाँच, भरतपुर में चार, अजमेर में चार, बीकानेर में चार और कोटा में भी चार। राजस्थान में संभागीय व्यवस्था का प्रारंभ, राजस्थान में संभागीय व्यवस्था का प्रारंभ कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचास से, जो उन्नीस सौ उनचास से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक रहा और उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सत्तासी तक समाप्त कर दिया गया। उन्नीस सौ सत्तासी में दोबारा प्रारंभ किया गया। किसको? संभागीय व्यवस्था को। अगला क्वेश्चन, भूमध्य रेखा पृथ्वी को दो भागों में बांटती है। भूमध्य रेखा पृथ्वी को कितने भागों में बांट दिया? दो भागों में। कौन से में? उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में।
दो देशांतरों के मध्य समय अंतराल कितने का है? चार मिनट का। और ग्रीनविच रेखा है वो कहाँ पर स्थित है? यूके के अंदर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? यूके में। कौन सी रेखा? ग्रीनविच रेखा। दो देशांतरों के मध्य का समय अंतराल कितना है? चार मिनट। अगला क्वेश्चन, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान के दक्कन लावा पठार क्षेत्र में भैंसोड़गढ़ चित्तौड़गढ़ में स्थित है। से बिजोलिया भीलवाड़ा तक का भूभाग क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है? ऊपरमाल। यह पठारी भाग है। क्या कहलाता है? ऊपरमाल। और कौन कैसा भाग है? पठारी भाग। एमपी से सीमा नहीं लगती, कोटा, बारा, भरतपुर और चित्तौड़गढ़। तो किसकी नहीं लगती? भरतपुर की नहीं लगती। राजस्थान में उत्तरी पश्चिम मरुस्थल प्रदेश, पूर्वी मैदान तथा खारे पानी की झीलें किसका अवशेष हैं? तो किसका अवशेष है? टेथिस सागर की। राजस्थान का हृदय अजमेर। राजस्थान का हृदय अजमेर। अरावली पर्वत तथा दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग हाड़ौती पठार किसका अवशेष है? तो किसका अवशेष है? गोंडवाना लैंड का अवशेष है। विंध्यन कंगार भूमि व दक्कन लावा पठार किस क्षेत्र में आते हैं? तो किस क्षेत्र में आते हैं? दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग के अंदर आते हैं। विंध्यन कंगार भूमि व दक्कन लावा पठार दक्षिण पूर्वी पठारी भाग के अंदर अंतर्गत आते हैं। अगला, लसाड़िया का पठार है तो कहाँ पर स्थित है? उदयपुर में। जयसमंद झील के आगे उत्तर पूर्व में विच्छेदित कटा पठा पठार है। कौन सा? लसाड़िया का पठार जो कहाँ पर है? उदयपुर में। घंटियों का शहर कौन सा है? झालावाड़। झालावाड़ झालरा पाटन जो कहाँ है? झालावाड़ में। राजस्थान का पंजाब सांचौर जालोर। राजस्थान का शिमला माउंट आबू सिरोही। जल महलों की नगरी डींग भरतपुर। हल्दी घाटी को मेवाड़ का थर्मोपोली जनरल जेम्स टोड ने कहा था। तो अब कहाँ स्थित है हल्दी घाटी? राजसमंद जिले में। नवाबों का शहर कौन सा है? टोंक। उद्यानों का शहर कोटा। बावड़ियों की नगरी बूंदी। टेक्सटाइल सिटी कौन सी है? भीलवाड़ा। सबसे बड़ा व सबसे छोटा संभाग किसकी दृष्टि से? क्षेत्रफल की दृष्टि से। तो कौन सा है बड़ा? जोधपुर। छोटा भरतपुर। और सबसे बड़ा जिला कौन सा है? जैसलमेर। सबसे छोटा जिला कौन सा है? धौलपुर। ये किसकी दृष्टि से है? क्षेत्रफल की दृष्टि से है। जयपुर व आसपास का क्षेत्र क्या कहलाता है? ढूंढाड़। ढूंढाड़ कहलाता है। कौन सा क्षेत्र? जयपुर के आसपास का क्षेत्र। डूंगरपुर और बांसवाड़ा के बीच का भाग क्या कहलाता है? मेवल। मेवल कौन सा क्षेत्र कहलाता है? तो डूंगरपुर और बांसवाड़ा के बीच का भाग।
अलवर क्षेत्र को मेवात, जोधपुर को मारवाड़, भरतपुर, धौलपुर, करौली क्षेत्र को सूरसेन प्रदेश कहा जाता है। आपको ऐसे भी पूछा जा सकता है कि सूरसेन प्रदेश के अंतर्गत कौन कौन से जिले शामिल है, तो भरतपुर, धौलपुर और करौली। पाली, नागौर तथा सीकर, झुंझुनू का कुछ भाग क्या कहलाता है? बागड़। क्या कहलाता है? बागड़। तो बागड़ क्षेत्र में कौन कौन से जिले आते हैं? पाली, नागौर, सीकर, झुंझुनू का कुछ भाग आता है। अगला क्वेश्चन, त्रिकुट पहाड़ी कहाँ स्थित है? जैसलमेर में। अडावाला पर्वत कहाँ स्थित है? बूंदी में। मालखेत की पहाड़ियाँ कहाँ है? सीकर में। और बीजासन पहाड़ियाँ कहाँ है? बूंदी में। बीजासन पहाड़ियाँ कहाँ है? बूंदी। इंद्रगढ़ के पास इसी पहाड़ी पर बीजासन माता का मंदिर भी है। इंद्रगढ़ के पास इसी पहाड़ी पर बीजासन माता का मंदिर है। बीजासन माता का मंदिर कहाँ है? बीजासन पहाड़ी पर है, इंद्रगढ़ के पास में, जो कहाँ बूंदी के अंतर्गत स्थित है। राजस्थान को चार भौतिक विभागों में बांटा गया है। राजस्थान को कितने भौतिक विभागों में बांटा गया है? तो चार में। शेखावाटी क्षेत्र क्षेत्र में घास के मैदानों को स्थानीय नाम क्या कहते हैं? तो बीड़ कहते हैं। क्या कहते हैं? बीड़। इस भाषा में शेखावाटी क्षेत्र में स्थानीय भाषा में घास के मैदानों को बीड़ कहा जाता है। राजस्थान में इकसठ प्रतिशत के लगभग भूभाग क्या है? मरुस्थल है। राजस्थान का मरुस्थलीय भाग कितना प्रतिशत है? तो इकसठ परसेंट, सिक्सटी वन प्रतिशत। भारत का मरुस्थल थार। भारत का मरुस्थल कौन सा है? थार। सहारा मरुस्थल कहाँ है? अफ्रीका में। गोबी मरुस्थल कहाँ है? चीन में। अरावली पर्वतमाला की औसत ऊंचाई कितनी है? 930 मीटर। कितनी है? 930 मीटर। किसकी ऊंचाई है? अरावली पर्वतमाला की औसतन ऊंचाई है। अगला क्वेश्चन, मावठ, महावट या मावठ सर्दियों में भू मध्य सागरीय चक्रवातों, पश्चिमी विक्षोभों के कारण उत्तरी व पश्चिमी राजस्थान में होने वाली वर्षा क्या कहलाती है? मावठ। अरावली पर्वत व दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग हाड़ौती पठार किसका अवशेष है? तो किसका अवशेष है? गोंडवाना लैंड का। राज्य का सात से आठ प्रतिशत भाग है। कौन सा? दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग। विंध्यन कंगार भूमि व दक्कन का लावा पठार इसी क्षेत्र में आते हैं।
रन या रण मरुस्थल में निम्न भूमि को, मरुस्थल में निम्न भूमि में वर्षा जल से बनी अस्थायी झीलें या दलदली भूमि क्या कहलाती है? रन। हरस की पहाड़ियाँ कहाँ है? सीकर में। उदयपुर ज़िले के उत्तरी भाग अरावली श्रेणी के पश्चिमी उपपर्वतीय खंड तथा इसके परे पचास सेमी की वर्षा रेखा तथा महान भारतीय जल विभाजक द्वारा किसकी सीमा बनती है? तो किसकी सीमा बनती है? उत्तरी पश्चिमी रेगिस्तान की पूर्वी सीमा बनती है। किसकी सीमा बनती है? उत्तरी पश्चिमी रेगिस्तान की पूर्वी सीमा बनती है। अरावली श्रृंखला राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत है? तो नौ पॉइंट तीन प्रतिशत है। वलित प्रकार की पर्वत श्रृंखला है। किस प्रकार की? अरावली किस प्रकार की पर्वत श्रृंखला है? तो वलित प्रकार की पर्वत श्रृंखला है। इसकी लंबाई कितनी है? नौ सौ बानवे किलोमीटर कुल है। तो दिल्ली से गुजरात तक है। रेगिस्तान का मार्च से तात्पर्य है। रेगिस्तान का मार्च से क्या तात्पर्य है? रेगिस्तान का आगे बढ़ना। अरावली की चौड़ाई कहाँ से बढ़ने लगती है? अरावली की चौड़ाई कहाँ से बढ़ने लगती है? तो उदयपुर और डूंगरपुर की तरफ़ दक्षिण पूर्व में। उदयपुर और डूंगरपुर की तरफ़ दक्षिण पूर्व में अरावली की चौड़ाई बढ़ने लगती है। उत्तरी व मध्यवर्ती भाग क्वार्टजाइट शैलों से बने हैं। दक्षिण में आबू के निकट ऊँचे पर्वतीय खंड है। ऊँचे पर्वतीय खंड ग्रेनाइट शैलों से है। विश्व की प्राचीनतम श्रृंखला है कौन सी? अरावली। धारवाड़ समय के समाप्त होने तक तथा विंध्यन काल के अंत तक अस्तित्व में आई। कौन आई? अरावली पर्वत श्रृंखला। अरावली की सबसे ऊँची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर। इसकी ऊंचाई कितनी है? सत्रह सौ बाईस। जो कहाँ स्थित है? माउंट आबू, सिरोही ज़िले में। उत्तरी अरावली क्षेत्र की सबसे ऊँची चोटी कौन सी है? रघुनाथगढ़ शिखर, एक हजार पचपन मीटर। अरावली, उत्तरी अरावली क्षेत्र की सबसे ऊँची चोटी कौन सी है? रघुनाथगढ़ शिखर, एक हजार पचपन मीटर ऊंचाई है। अन्य कौन सी है? तारागढ़ अजमेर में आठ सौ पचपन मीटर। बेराज कहाँ स्थित है? अलवर में सात सौ बानवे मीटर। बाबाई तो कहाँ है? जयपुर में सात सौ बानवे मीटर। ये सभी उत्तरी अरावली की चोटियाँ हैं। अरावली पर्वत श्रृंखला का सर्वाधिक व न्यूनतम विस्तार किस जिलों में है? तो सबसे अधिक कहाँ है? उदयपुर में, सबसे कम अजमेर में। सापेक्षिक दृष्टि से राजस्थान का कौन सा भू आकृतिक प्रदेश अस्पष्ट उदर प्रवाह का क्षेत्र है? तो दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश। कौन सा क्षेत्र? दक्षिण पूर्वी पठारी प्रदेश।
मध्यवर्ती अरावली श्रेणी में स्थित दर्रे व पहाड़ी मार्ग को कहा जाता है तो क्या कहा जाता है? नाल कहा जाता है। मध्यवर्ती अरावली श्रेणी में स्थित दर्रे व पहाड़ी मार्ग को कहा जाता है तो क्या कहा जाता है? नाल कहा जाता है। पूर्वी सिरोही में तेरह ढाल व उबड़ खाबड़ कटक पहाड़ियाँ स्थानीय भाषा में नाम क्या है? तो भाकर। उदयपुर के आसपास पहाड़ी से घिरा तस्करी नुमा क्षेत्र क्या कहलाता है? तो गिरवा कहलाता है। क्या कहलाता है? गिरवा। उदयपुर के आसपास पहाड़ी से घिरा तस्करी नुमा क्षेत्र गिरवा कहलाता है। बोराट पठार के पूर्व में दक्षिणी सिरे का पर्वत स्कंद किसके बीच एक जल विभाजक का कार्य करता है? तो अरब सागर व बंगाल की खाड़ी के बीच जल विभाजक का कार्य करता है। दरियन क्या है? दरियन दरियन क्या है? जैसलमेर में स्थानांतरित क्षेत्र स्थानांतरित होने वाले बालू का स्तूप। अपनी भाषा में टिब्बा को नहीं होएगी भाई, एक जगह दूसरी जगह जगह चेंज कर देवे। मान लिया आज यहाँ है तो के दिन बाद आंधी चले तो दूसरी जगह खिसक जाए, उसी को जैसलमेर में स्थानांतरित होने वाले बालू का स्तूप कहते हैं, उनको कहते हैं दरियन कहा जाता है। बोराट का पठार, बोराट का पठार उदयपुर व राजसमंद में स्थित है, गोगुंदा से कुंभलगढ़ तक। कहाँ तक है? गोगुंदा से कुंभलगढ़ तक। पूर्वी मैदानी प्रदेश में राजस्थान का तेईस पॉइंट तीन प्रतिशत भाग आता है क्षेत्रफल की दृष्टि से। जनसंख्या कितनी निवास करती है? चालीस प्रतिशत। उप विभाग चंबल, माही, बनास बेसिन इसके उपभाग हैं पूर्वी मैदानी प्रदेश के। छप्पन का मैदान प्रतापगढ़ व बांसवाड़ा के मध्य का मैदान। सीकर की पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में माल खेत कहते हैं। माल खेत किसे कहा जाता है? सीकर की पहाड़ियों को स्थानीय भाषा में कहते हैं। चित्तौड़गढ़ का किला मेसा का पठार पर स्थित है। चित्तौड़गढ़ का किला कौन से पठार पर स्थित है? तो मेसा के पठार पर स्थित है। सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो उड़िया का पठार है। तो गुरु शिखर शिखर चोटी है वो यहीं पर स्थित है। तो गुरु शिखर चोटी कहाँ पर स्थित है? तो उड़िया के पठार पर, जो राज्यों की सबसे ऊंचा पठार है। जैसलमेर का किला क्या है? त्रिकुट पहाड़ी पर स्थित है, हमने पीछे पढ़ लिया है। जैसलमेर का किला ये सोनारगढ़ दुर्ग भी कहा जाता है। जोधपुर का किला चिड़ियाटुक पहाड़ी पर स्थित है।
मेरवाड़ा की पहाड़ियाँ जो टाटगढ़ के समीप है कहाँ स्थित है? अजमेर में। मेरवाड़ा की पहाड़ियाँ जो टाटगढ़ के समीप है कहाँ है? अजमेर में। अरावली के मध्य भाग में सर्वाधिक अंतराल पाया जाता है। अरावली के मध्य भाग में सर्वाधिक अंतराल पाया जाता है। हमें अरावली में सर्वाधिक अंतराल अंतराल कौन से भाग में पाया जाता है? तो कौन से भाग में पाया जाता है? मध्य भाग में। गोडवाड प्रदेश किस बेसिन को कहा जाता है? तो लूणी बेसिन को कहा जाता है। लूणी बेसिन को क्या कहा जाता है? तो गोडवाड प्रदेश कहा जाता है। गोडवाड प्रदेश को किस बेसिन को कहा जाता है? तो कौन से बेसिन को? लूणी बेसिन को। जोहड़ क्या है? शेखावाटी क्षेत्र में कुओं का स्थानीय नाम। शेखावाटी क्षेत्र में कुओं को स्थानीय भाषा में जोड़ कहें। और शेखावाटी क्षेत्र में कौन से आते हैं? चूरू, सीकर और झुंझुनू। राजस्थान के दक्षिण पूर्व में अति आर्द्र लूणी बेसिन तथा उत्तर पूर्व में शेखावाटी शुष्क अंतर्वर्ती मैदान के बीच का प्रदेश किस नाम से जाना जाता है? तो किस नाम जाता है? नागौरी उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है। जरगा और रागा के मध्य का क्षेत्र क्या कहलाता है? जरगा और रागा के मध्य का क्षेत्र क्या कहलाता है? देश हरो। ये कहाँ स्थित है? उदयपुर में। देश हरो क्या है इसमें? ये हमेशा हरा भरा रहता है, इस कारण इसे क्या कहा जाता है? देश हरो कहा जाता है। तो कहाँ है? उदयपुर में स्थित है। धन्यवाद। आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लगे तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें। धन्यवाद।